Hi friend, technical SHIRAJI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज एक बेहतरीन सॉफ्टवेयर के बारे में बातचीत करेंगे जो कि काफ़ी बेहतरीन सॉफ्टवेयर है, जिसमें हम विंडो 8, विंडो 10, विंडो 11 के आईएसओ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से। तो सबसे पहले देखते हैं कि इस सॉफ्टवेयर को, इस टूल को हम कैसे डाउनलोड करेंगे। उसके लिए सबसे पहले हमें एक ब्राउज़र की ज़रूरत पड़ेगी, तो हम चलते हैं गूगल क्रोम पर। तो मैंने एक ब्राउज़र ओपन कर लिया गूगल क्रोम को। ओपन करने के बाद मैं सर्च करूंगा Rufus, R U F U S. बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर है Rufus डाउनलोड। उसके बाद मैंने कर दिया एंटर। एंटर करने के बाद मेरे पास कुछ इस प्रकार की एक वेबसाइट मुझको शो होगी, जिस पे लिखा होगा Rufus create bootable USB driver drive the easy way. इस पे आपको कर देना क्लिक। क्लिक करने के बाद आपको ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद आपको डाउनलोड में जाना और डाउनलोड में आपको लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड कर लेना है। तो सबसे लेटेस्ट वर्जन है इस टाइम चल रहा है Rufus 4.4, जो कि 1.4 एम बी का है और 17/1/2024 में रिलीज हुआ है। ये लेटेस्ट वर्जन है। जो भी लेटेस्ट वर्जन हो आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है, क्योंकि आज की डेट में जो लेटेस्ट वर्जन है वो Rufus 4.4 है। आगे के टाइम में ये नंबर बढ़ते रहेंगे। तो हमें इस पर करना है डाउनलोड। डाउनलोड करने के बाद इसे हमें सेव कर लेना है इस सॉफ्टवेयर को। तो मैं कर लेता हूँ डाउनलोड में जाके सॉफ्टवेयर में इसे मैंने टूल को अपने पीसी में कर लिया सेव। तो फ्रेंड सॉफ्टवेयर हो गया हमारा डाउनलोड। डाउनलोड होने के बाद अब हमें जाना है जहाँ पर हमारा सॉफ्टवेयर डाउनलोड हुआ है। तो मैंने ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करा था। मैं जाऊंगा सबसे पहले पीसी में। पीसी में जाने के बाद डाउनलोड में, और डाउनलोड में जाने के बाद एक सॉफ्टवेयर नाम का फोल्डर, फोल्डर था, उसमें मैंने सॉफ्टवेयर को, टूल को डाउनलोड किया था। अब इस टूल पे या तो आपको डबल क्लिक करनी है, कौन सी, लेफ्ट डबल क्लिक, या आपको राइट क्लिक करके ओपन, या करना एज रन एज एडमिनिस्टर। आपकी मन की मर्जी, आप चाहे डबल क्लिक करके तो ओपन करें, चाहे राइट क्लिक करके ओपन पे क्लिक करके ओपन करें, चाहे आप रन एज एडमिनिस्टर जा करके ओपन करें। तो मैं कर देता हूँ सिंपल इसे ओपन। ओपन करने के बाद मैं इसे दे देता हूँ परमिशन यस। ये मेरा टूल जो है वो ओपन हो गया। तो कुछ इसके इंटरफेस को समझते हैं।
यदि हमें डाउनलोड करना है, विंडो को डाउनलोड करना है, तो आपको ये सेलेक्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, सेलेक्ट। यदि आप इस सेलेक्ट पे क्लिक करोगे तो आपको सेलेक्ट करने के लिए आ जाएगा कि आपको ऐसा, लेकिन आपको सेलेक्ट पे नहीं जाना, ठीक है। हमें डाउनलोड करते हैं, ये कोने पर आपको ये आइकन दिख रहा होगा ट्रिंगल का, मतलब त्रिभुजाकार, इस पर क्लिक करना है। ट्रिंगल जो है जहाँ ही निशान सा है, इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके पास नीचे आएगा डाउनलोड, ठीक है, डाउनलोड। इस टूल से हम जो विंडो होती है bootable USB, bootable pen drive, वो भी बना सकते हैं। उसका तरीका भी मैं बताऊंगा, पहले डाउनलोड का तरीका सीख लेते हैं। इस डाउनलोड पे कर देंगे क्लिक। क्लिक करने के बाद इस पे हमें करना है फिर क्लिक, किस पे, डाउनलोड पर। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब इसमें हमें विंडो 10 डाउनलोड करनी है या विंडो 11 डाउनलोड करनी है या विंडो 8.1 डाउनलोड करनी है। फिलहाल इसमें तीन विंडो हमें शो कर रहा है, एक विंडो 11, विंडो 10, विंडो 8.1। मुझे फ़िलहाल करनी है विंडो 10। विंडो 10 पे कर देना क्लिक। क्लिक करने के बाद कंटिन्यू। कंटिन्यू करने के बाद उसके बाद आपको दिखाएगा रिलीज, मतलब कौन सा वर्जन इस टाइम चल रहा है। तो फ़िलहाल चल रहा है बाईस एच दो, मतलब twenty two H two, version एक, बिल्ट, ये इसका बिल्ट नंबर है। तो उसके बाद इसे कर दूंगा कंटिन्यू। कंटिन्यू करने के बाद उसके बाद एडिशन, एडिशन में window 10 home pro education, ठीक है, इस पर कर दूंगा मैं फिर कंटिन्यू। उसके बाद शो करेगा हमें लैंग्वेज, तो लैंग्वेज में इंग्लिश इंटरनेशनल, आप चाहे इसकी लैंग्वेज को चेंज भी कर सकते हो अपने हिसाब से, जो भी आपको अच्छी लगे लैंग्वेज चेंज कर लेना, लेकिन मुझे इंग्लिश इंटरनेशनल में ही डाउनलोड करनी है, इसलिए मैं लैंग्वेज को चेंज नहीं करूँगा। उसके बाद आपको कंटिन्यू, कंटिन्यू करने के बाद उसके बाद आर्किटेक्चर, मतलब 64 बिट में या 32, मतलब 86 का मतलब होता है 32 बिट में। तो मुझे डाउनलोड करनी है 64 बिट में, तो मैं उसके, मैं इसके बाद 64 को ही सेलेक्ट रहने दूंगा। उसके बाद डाउनलोड यूजिंग ए ब्राउज़र, यदि आप इस पर क्लिक कर दे तो आपके ब्राउज़र में शो करेगा कितनी डाउनलोड हो गई है, नहीं करेगा कोई दिक्कत नहीं। आप इस पर क्लिक करना चाहो कर देना, नहीं करना चाहो मत करना। उसके बाद मैं कर दूंगा डाउनलोड पर। डाउनलोड पे करने के बाद मुझसे पूछेगा लोकेशन कि आपको जो विंडो 10 की आईएसओ फाइल है उसे कहाँ पर डाउनलोड करना है। तो मैं चलता हूँ सॉफ्टवेयर में ही चलता हूँ। डाउनलोड में गया, उसके बाद सॉफ्टवेयर में गया। सॉफ्टवेयर में जाने के बाद एक नया फोल्डर बनाया, उस फोल्डर का नाम रख देता हूँ मैं window 10 ISO file. Double click करूँगा, यहाँ कर दूँगा सेव। अब मेरी जो विंडो 10 की आईएसओ फाइल डाउनलोड होनी शुरू हो गई, जैसा कि आप देख सकते हो डाउनलोडिंग। इस डाउनलोडिंग होने में कुछ टाइम लगेगा। मेरी जो विंडो 10 की आईएसओ फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। तो फ़िलहाल मैं इसे कर देता हूँ कैंसिल। कैंसिल करने के बाद विंडो 11 की दिखाता हूँ प्रोसेसिंग। विंडो 11 को कैसे डाउनलोड करेंगे, ठीक है। ये जो ट्रिंगल है इस पर क्लिक करना है, डाउनलोड। डाउनलोड करने पर यहाँ पे क्लिक करना, डाउनलोड जहाँ लिखा हुआ आ गया, ठीक है। उसके बाद सेलेक्ट करनी है, थोड़ा टाइम लगेगा। ये आ गई window 11। Window 11 continue. Continue करने के बाद उसके बाद वर्जन आएगा कि इस टाइम कौन सा वर्जन रिलीज हुआ हुआ है, कंटिन्यू। उसके बाद एडिशन, उसके बाद कंटिन्यू। कंटिन्यू के बाद फिर आएगा लैंग्वेज। लैंग्वेज इंग्लिश इंटरनेशनल, आप चाहो चेंज करना चाहो चेंज कर लेना, मुझे चेंज नहीं करनी इसलिए मैं कंटिन्यू। उसके बाद डाउनलोड। उसके बाद जहाँ सेव करनी है लोकेशन पूछा कहाँ सेव करनी है, तो मुझे, मैंने जैसे सेव लोकेशन कर ली, यहाँ पर कर देनी मुझे सेव सेव। ये मेरी डाउनलोड लोडिंग शुरू हो गई विंडो 11 की। विंडो 11 की डाउनलोडिंग शुरू हो गई। अब बताता हूँ तो मैं आईएसओ फाइल से बूटेबल पेन ड्राइव कैसे बनाएंगे, ठीक है। जैसे आपने विंडो 10 की आईएसओ फाइल डाउनलोड कर ली, या विंडो 11 की आईएसओ फाइल डाउनलोड कर ली, या विंडो 8.1 की आईएसओ फाइल डाउनलोड कर ली, तो अब उससे बूटेबल पेन ड्राइव कैसे बनाएंगे, बूटेबल और फ्लैश, फ्लैश ड्राइव कैसे बनाएंगे, ताकि हम उस यूएसबी से अपने पीसी में विंडो डाल सकें या इंस्टॉल कर सकें।
उसके लिए आपके पास एक यूएसबी मतलब पेन ड्राइव होनी ज़रूरी ज़रूरी है, मतलब एक पेन ड्राइव होनी चाहिए आपके पास। और उस पेन ड्राइव का साइज आठ जी बी होना चाहिए, कम से कम आठ जी बी, आठ जी बी से कम नहीं होना चाहिए साइज, ठीक है। आपको उस पेन ड्राइव को अपने पीसी से कर देना अटैच। तो मैं अपनी जो पेन ड्राइव है उसे अपनी पीसी से अटैच कर देता हूँ। फिलहाल मैं इसे कैंसिल कर रहा हूँ और सॉफ्टवेयर को दोबारा ओपन करता हूँ। तो मैंने क्लोज कर दिया। क्लोज करने के बाद मुझे बनानी है बूटेबल यूएसबी, ठीक है, you bootable pen drive. उसके लिए सॉफ्टवेयर को ओपन करूँगा, यस कर दूँगा। यस करने के बाद अब जैसे ही मैं अपने पेन ड्राइव को अपने पीसी से अटैच करूँगा तो जहाँ पे ये डिवाइस है यहाँ पे मेरी पेन ड्राइव शो होने लग जाएगी। तो मैं अटैच करता हूँ पीसी से अपने पेन ड्राइव को। पेन ड्राइव से पेन ड्राइव लगाते ही मेरी पेन ड्राइव शो कर गई। मैंने अपनी पेन ड्राइव में पहले से ही विंडो बना रखी है, इसलिए विंडो, और मैंने उसका नाम भी चेंज कर दिया था विंडो यूएसबी, इसलिए इसका नाम आ रहा विंडो लिखा हुआ, ठीक है। उसके बाद सेलेक्ट करूँगा मैं, किस पे जाऊँगा, सेलेक्ट पे। अब ट्रिंगल पे नहीं जाना, अब जाना सेलेक्ट पर। सेलेक्ट पे जाने के बाद हमें आईएसओ फाइल को सिलेक्ट करना है। तो मेरी जहाँ आईएसओ फाइल है मुझे वहाँ पर जाना है। तो मैंने विंडो 10 की आईएसओ फाइल को सिलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद अब मुझे कुछ भी चेंज नहीं करना, कुछ भी नहीं चेंज करना, ठीक है। जो है ऐसा ही रहने देना, कोई चेंज नहीं। पार्टीशन में G T G P T रहेगा, यहाँ पे U E, U E F I रहेगा, कोई चेंज नहीं। उसके बाद कोई भी चेंज नहीं करना, सिर्फ हमें डायरेक्ट स्टार्ट पे क्लिक करना, ठीक है। क्या करना, स्टार्ट पे क्लिक। जैसे ही आप स्टार्ट पे क्लिक करोगे आपके पास कुछ इस प्रकार का मैसेज आएगा। इस मैसेज में भी आपको कोई चेंज नहीं करना, कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी, ठीक है। उसके बाद ओके कर दोगे। ओके करने के बाद जो आपकी पेन ड्राइव है वो बूटेबल बनना शुरू हो जाएगी, ठीक है। इस प्रोसेस में आपका आध घंटा लग सकता है, ठीक है। थोड़ा वेट करना होगा। मेरी पहले से ही पेन ड्राइव बनी हुई है बूटेबल, इसलिए मैं ओके नहीं कर रहा, ठीक है। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू, धन्यवाद।